हर हर महादेव दोस्तों, इस सैटरडे को मेरे नींद जल्दी खुली तो मैं सुबह उठ के नाश्ता वगैरह की तैयारी कर रही थी और मेरा बेटा तो अभी सो ही रहा था और ऐसा सरप्राइज़ UrbanCompany से ये लेडी आती है मेरे मसाज के लिए। तो मेरे भाई और उसके वाइफ ने एज अ बर्थडे प्रेजेंट मेरे लिए मसाज बुक किया था एक घंटे का। बहुत ही मस्त मसाज था और बहुत नीडेड भी था। मसाज के बीच में ही वेदू उठ गया था तो मैंने इसको बाहर भेजा। ये बैठ के अपने दिव्या के साथ न्यूज़पेपर पढ़ रहा था और तब तक आ गए थे कुक। इन्होंने लंच की तैयारी शुरू की और तब तक वेदू, उसके पापा और दिव्या चले गए थे अपने कार से बैलून्स लाने के लिए। मेरे भाई के बर्थडे पे हमने बूट स्पेस सजाया था कार का। ऊपर बैलून ला के बहुत देर तक वेदू खेल रहा था और मेरे हस्बैंड की फरमाइश थी कि मैं रागी मुद्दे बनाऊँ। इन्होंने फ्राइडे ही मांगा था बट मैं बना नहीं पाई थी ऑफिस के काम से, तो आज बनाया और आज हम सब ने रागी मुद्दे बहुत एंजॉय किया और ये मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है कॉम्बिनेशन। हम लोग लंच कर रहे थे तो ये यहाँ मेडिटेशन कर रहा है ओम नमः शिवाय बोल के। लंच के बाद हम सब लोग दो तीन घंटे के लिए सो गए क्योंकि वीकेंड है और रिलैक्स करना तो बिल्कुल बनता है। शाम हो गया तो वेदू को तैयार किया, हम लोग भी थोड़ा फ्रेशन अप हुए, तैयार हुए। तब तक आ गए थे गेस्ट। ये अपने चीकू चाचू को समझा रहा है कि पज़ल कैसे बनाना है। और घर में बहुत सारे बैलून्स थे तो हमने बैलून के साथ काफ़ी गेम्स खेले और डम शराड्स खेला। काफ़ी देर हमने गप्पे मारे, एंजॉय किया। तब तक सबके लिए डिनर ऑर्डर कर दिया था मैंने क्योंकि ये मेरा birthday party था और ऐसा रहा हमारा प्यारा सा दिन।